Hey guys, welcome back to my channel. आज मैं बनाने जा रही हूँ palak chana dal, जो कि खाने में बहुत ही टेस्टी और हेल्दी होता है, बहुत ही इजी रेसिपी है। आप मेरे तरीके से बनाइएगा, ये बहुत ही झटपट बन जाएगा। और चलिए आइए रेसिपी देखते हैं। तो palak chana dal बनाने के लिए हमें लगेंगे लहसुन। मैं यहाँ पे हरे वाले लहसुन ली हूँ, आप नॉर्मल लहसुन भी तीन से चार कली ले सकते हैं। साथ ही मैं एक प्याज ले ली हूँ और एक टमाटर चॉप करके ले ली हूँ। और अब मैं एक कुकर में थोड़ा सा सरसों का तेल डाल दे रही हूँ। आप कोई सा भी तेल यूज़ कर सकते हैं जो आपको पसंद हो। साथ ही में मैं उसमें जीरा और सरसों का तड़का डाल दे रही हूँ। जब ये लाल हो जाएंगे तब मैं उसमें लहसुन और प्याज डाल दूँगी और इसे फ्राई कर लूँगी। जब लहसुन और प्याज फ्राई हो जाएंगे तब मैं इसमें टमाटर डाल दूँगी और इसे भी साथ में ही फ्राई कर लूँगी। और अब मैं यहाँ पे स्वाद अनुसार नमक डाल दे रही हूँ। तो यहाँ मैं नमक डाल दे रही हूँ और साथ ही मैं हाफ़ स्पून मैं हल्दी पाउडर डाल दे रही हूँ। धनिया जीरे का पाउडर डाल दूँगी यहाँ पे और हाफ़ स्पून लाल मिर्च का पाउडर डाल दूँगी। वन स्पून चिकन मसाला डाल रही हूँ, इससे स्वाद थोड़ा ज़्यादा अच्छा आता है। इन सारे मसालों को मैं फ्राई कर लूँगी और साथ ही में मैं अब यहाँ पे इसे ढक कर के कवर करके रख दूँगी। यहाँ टमाटर मेरे थोड़े से गल गए हैं और ये बहुत ही अच्छे से फ्राई हो गए हैं सारे मसाले। और यहाँ मैं चना दाल वॉश करके रखी थी, ये कुछ डेढ़ कप चना दाल है, इसे मैं वॉश कर ली थी और इसे भी डाल दूँगी और मिक्स कर लूँगी। साथ ही में मैं एक बंडल palak को वॉश करके कट करके रखी थी, उसे भी डाल दूँगी। इन सारी चीज़ों को मैं मिक्स कर लूँगी और साथ ही में मैं अब इसमें डाल दूँगी पानी, आवश्यकता अनुसार पानी डाल दूँगी, बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालिएगा। और इसे मैं कवर कर दूँगी, फुल फ्लेम पे एक सीटी लगा दूँगी और जब एक सीटी के बाद फिर मैं इसका फ्लेम कम कर दूँगी और इसमें चार से पाँच सीटी और लगा दूँगी। यहाँ कुकर का प्रेशर खुद से रिलीज़ हो गया है और अब मैं इसे खोल करके चेक कर लूँगी कि दाल गले हैं या नहीं। तो आप देख सकते हैं दाल बहुत ही अच्छे से गल गए हैं, कुक हो गए हैं। और अब मैं इसे इसी तरह से ओपन वेसल में ही इसे अब थोड़ा सा बॉईल कर लूँगी। साथ ही में मैं इसमें गरम मसाला डाल दूँगी और इसे भी मिक्स कर लूँगी। तो अब ये palak chana dal बिल्कुल रेडी है सर्व करने के लिए। तो चलिए आइए अब मैं इसे सर्व कर लेती हूँ।
और इसे सर्व करने से पहले मैं यहाँ पे थोड़ा सा इस पर घी डाल दे रही हूँ, इससे इसका स्वाद और बढ़ जाएगा। आप मेरी इस palak chana dal की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा। आप इसे रोटी, पराठा या पूरी के साथ या फिर पुलाव के साथ, राइस के साथ, किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होता है। आपको मेरी ये palak chana dal की रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मेरे वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Thank you for watching.